अगर आप भी वीडियो कॉलिंग के जरीए अपने परिजनों से दोस्तों से बाचीत करते हैं तो ये ख़बर आपके लिए है दरसल इस चीज को ध्यान में रखकर इंस्टेंट मैसेजिंग एप वाटस एप ने अपने यूजर्स के लिए वीडियो कॉलिंग में थोड़ा बदलाव किया है इस बदलाव के तैद अब एक बार में आठ यूजर्स ग्रूप में वीडियो कॉल कर सकेंगे हाला कि कई बार ऐसा होता है कि कॉलिंग के दौरान कुछ चीजों को रिकॉर्ड करना भी ज़्यादा ज़रूरी होता है तो ऐसे में आप क्या करेंगे देरेसल एंड्रोइड और आई ओएस प्लाटफॉर्म पर एक ऐसा फीचर मौजूद है जिसके जरिये वीडियो कॉल को आसानी से रिकॉर्ड किया जा सकता है इस फीचर का नाम है स्क्रीन रिकॉर्डिंग इस पहले तो आप यह जान लेज़े कि अगर आप के पास Android फोन है यानि अगर आप Android यूजर है तो आप वीडियो कॉल रिकॉर्ड कैसे कर सकते हैं अगर आपके स्मार्ट फोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग फीचर नहीं है तो आपको Google Play Store पर जाकर DU Recorded App डाउनलोड करना होगा जैसे ही आप इस Mobile App को Open करेंगे आपके सामने ज़रूरी Permission का एक Option आएगा इस Option पर आपको क्लिक करना होगा इसके बाद आप आसानी से वीडियो कॉल रिकॉर्ड कर पाएंगे अब सबसे ज़रूरी बात कि अगर आप iOS यूजर हैं तो आप वीडियो कॉल रिकॉर्ड कैसे करेंगे सबसे पहले आप वीडियो कॉल रिकॉर्ड करने के लिए स्वाइप आप की जाए यानि स्क्रीन पर जाएए और नीचे से उपर की और स्वाइप की जाएए इसके बाद आपके सामने एक कंट्रोल पैनल ऊपन हो जाएगा अब आपको यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग का एक ओप्शन दिखाए देगा जिस पर आपको क्लिक करना है इतना करने के बाद आपकी WhatsApp वीडियो कॉल रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाएगी तो इंजोई कीजे WhatsApp वीडियो कॉल ग्रूप में आट लोगों के साथ और इसे आप अपने पसंद के हिसाथ से रिकॉर्ड भी कर सकते हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला.डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें